Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favorite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हम पढ़ रहे थे भाई नया नवेला chapter anatomy of flowering plants. Anatomy of flowering plant के अंदर मैंने आपको पढ़ा दिया है अबाउट द टिश्यू सिस्टम। सबसे पहले हमने डील किया था कंप्लीट इंट्रोडक्शन के बाद एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम के साथ, फिर हमने पढ़ा था about the ground and vascular tissue system, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस, इस पूरे चैप्टर का मेन जो स्ट्रक्चर है ना, इस चैप्टर का जो मेन कंटेंट है क्या है, रूट, स्टेम और लीफ के बारे में पढ़ना, किस किस की, मोनोकॉट और डाइकॉट की एनाटॉमी पढ़ना है ना। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं इस मेन स्ट्रक्चर का पहला पॉइंट, मतलब anatomy of dicotyledonous and monocotyledonous root, ये आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, कोई दिक्कत किसी को? चलो, ये जो सुंदर सा कलरफुल सा डायग्राम आपको यहाँ नजर आ रहा है, ये है किस चीज का? इसमें दिख रहा है मैम रूट हेयर, तो मतलब ये रूट है। अब डाइकॉट की है या मोनोकॉट की ये नहीं पता। आज का लेक्चर पूरा पढ़ोगे ना तो आप ऐसे बिल्कुल देख के आइडेंटिफाई करना सीख जाओगे कि ऐसे बस एक नजर आपने मारी डायग्राम के ऊपर और आप वो आइडेंटिफिकेशन फीचर सीख जाओगे कि कैसे पता चलना है कि रूट जो है वो कौन सी है और रूट अगर है भी, ठीक है। सेक्शन सबके एक जैसे दिखते हैं, पता है ये जो सेक्शंस है ना 90% सबके एक जैसे दिखते हैं। ट्रांसवर्स सेक्शन रूट के, स्टेम के, लीफ के, सबके एक जैसे दिखते हैं, मोनोकॉट के, डाइकॉट के। डिफरेंस कैसे, कहां पर, किस स्ट्रक्चर से स्पॉट कर पाना है, ये आज आप सीख जाओगे रूट के बारे में। इस डायग्राम को देख के लास्ट में आप तुरंत बता दोगे कि मैम मोनोकॉट है या डाइकॉट है। ठीक है, चलो पढ़ना स्टार्ट करते हैं about the anatomy of monocotyledonous and dicotyledonous roots. See, anatomy of dicotyledonous and monocotyledonous root, जिसके बारे में पढ़ने के लिए आपको कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है। याद करो अपनी जो अप्रोच थी ना एनिमल किंगडम को पढ़ने के लिए, जो हमारी अप्रोच थी जिससे हमने एनिमल किंगडम को पढ़ा था, बस वैसे ही आपको ये भी पढ़ना है। जैसे आपने एनिमल किंगडम को पढ़ते वक्त क्या किया था, एनिमल किंगडम को पढ़ते वक्त आपने ये किया था कि बस जो जितना लिखा है उसको पढ़ेंगे, समझेंगे, बात खत्म वहीं पर हो जाएगी। यहाँ भी आपको ऐसे ही करना है, बस आपको एक एक कैरेक्टर, एक एक चीजों को पढ़ते जाना, समझते जाना और वहीं पर बात खत्म हो जाने वाली, कोई सब ब्रांचेस नहीं निकलने वाली है, कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, देखो तो for a better understanding of tissue organisation of root, stem and leaf, root, stem और लीफ में टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से है, टिश्यू लेवल पे ही पढ़ रहे हो ना आप, तो it is convenient to study the transverse sections. किसी भी चीज का रूट, स्टेम या लीफ का ट्रांसवर्स सेक्शन अगर स्टडी करते हो तो वो ज्यादा कन्वीनियंट होगा, ठीक है, मैच्योर जोन्स का, ना कि जो अभी मैच्योर हो ही रहे हैं, जिसके अभी पूरे स्ट्रक्चर्स ही नहीं बने, आप वो निकाल के पढ़ने लग जाओ ना। मैच्योर जोन्स जो होंगे, ठीक है, जो मैच्योर फॉर्म्स होंगे रूट, स्टेम और लीफ के, वहां से उनके ट्रांसवर्स सेक्शन को निकाल कर पढ़ना आपके लिए क्या होगा, आसान होगा, जिससे आप इन सारे स्ट्रक्चर्स को, इन सारे रूट, स्टेम, लीफ के tissues, tissue level of organisation को अच्छे से पढ़ पाओगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं ट्रांसवर्स सेक्शन पढ़ना। आज हम पढ़ रहे हैं <coughs> किसके बारे में? रूट के बारे में। एक सेकेंड ना। <coughs> सी, आज देखते हैं हम Dicotyledonous Root के बारे में। <clears throat> चलो, मेरे हथियार तो रेडी हैं भाई, क्या आपके हथियार रेडी हैं? जल्दी से बताओ। स्टार्ट कर रही हूं मैं Dicotyledonous Root से। See, in the transverse section, भाई मैंने येलो का मतलब होता है येलो, हाँ। In the transverse section of the sunflower root, the internal tissue organization is as follows. सबसे पहली बात क्या नोट करोगे? सबसे पहली बात नोट करोगे कि सनफ्लावर रूट का ट्रांसवर्स सेक्शन आप पढ़ रहे हो। ये जो आपको दिखाया जा रहा है, it is the transverse section of sunflower root. ये जितना भी आप पढ़ रहे हो, ये क्या पढ़ रहे हो? सनफ्लावर की रूट का ट्रांसवर्स सेक्शन पढ़ोगे आप। ये जो भी चीजें मैं आपको थ्योरी पढ़ा रही हूँ, ठीक है। द आउटर मोस्ट लेयर जो होगी, ठीक है, आउटर मोस्ट जो लेयर होगी वो होगी क्या बेटा? एपीब्लेमा, है ना। आउटर मोस्ट लेयर क्या होगी उसकी? हमेशा एपीब्लेमा, है ना। एपिडर्मल या एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम या एपिडर्मिस या एपीब्लेमा, यही वर्ड यूज होते हैं आउटर मोस्ट के लिए हमेशा। तो आउटर मोस्ट क्या होगी? हमेशा होगी एपीब्लेमा, ठीक है। Many of the cells of epiblema protrude in the form of unicellular root hairs, ठीक है। याद करो मैंने आपको बताया था एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम में कि ये जो रूट हेयर्स होते हैं, ठीक है, रूट के जो होते हैं, शूट सिस्टम में कैसे पाए जाएंगे? मल्टी सेल्यूलर हेयर्स, बताया था मैंने। एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम के अंदर मैंने आपको तीन चीजें पढ़ाई थी, एपिडर्मल सेल्स, स्टोमेटा और उसके रूट हेयर्स, या रूट हेयर नहीं कहेंगे उसे, सिर्फ हेयर्स, ठीक है, ट्राइकोम्स, हेयर्स और ट्राइकोम्स, ये मैंने बताया था। अब जब हमने उसको फिर हेयर्स और ट्राइकोम्स वाले सेक्शन को पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि रूट में ये जो हेयर्स पाए जाएंगे ये होंगे यूनिसेल्यूलर एलोंगेशंस, और शूट सिस्टम में जो हेयर्स पाए जाएंगे वो होंगे क्या? मल्टी सेल्यूलर एलोंगेशंस। वो क्या होंगी? मल्टी सेल्यूलर एलोंगेशंस होंगी। ओके, तो यहाँ पर जो मल्टी सेल्यूलर एलोंगेशंस की कहानी मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पर आप पढ़ रहे हो क्योंकि रूट, तो रूट में कैसे होंगे बेटा? ये यूनिसेल्यूलर रूट हेयर्स होंगे, है ना। Cortex consist of several layers of thin walled parenchyma cells. जो कॉर्टेक्स होगी, इसकी कॉर्टेक्स क्या है डायग्राम में देखो, आ जाओ। कल जब आप <coughs> वास्कुलर टिश्यू सिस्टम पढ़ रहे थे तब भी cortex, pith, pericycle, medullary rays, ये सारे टर्म्स आए थे और मैंने कहा था कि इन्हें हम कल ही डील कर लेंगे। तो सी यहाँ देखो आपको काफी सारे टर्म्स तो यहीं मिल जाएंगे। ये जो आपको नजर आ रही है, ठीक है, ये जो एक रीजन यहाँ पर इन्होंने इस तरह से स्पेसिफाई किया है, ये कॉर्टेक्स है। अब ये कॉर्टेक्स भी क्या है अभी आपको समझ आएगा। देखो ये जो यहाँ पर रीजन है ये पिथ है, ये तो मैंने कल आपको बता दिया था, ठीक है। पिथ के बाद ये जो पूरा का पूरा एक लाइनिंग है ना, ठीक है, ये जो पूरी की पूरी एक लाइनिंग है जो कि क्या कर रही है, एपिडर्मिस और वास्कुलर बंडल के बीच में जो ग्राउंड टिश्यू है उसको क्या कर रही है, ग्राउंड टिश्यू और वास्कुलर बंडल को <clears throat> ग्राउंड टिश्यू और वास्कुलर बंडल को एक दूसरे से क्या करके रख रही है, अलग करके रख रही है। ये कौन है, ये पेरिसाइकल है, ठीक है। या फिर इसे वास्कुलर बंडल की क्या कह सकते हो, वास्कुलर बंडल की इसे क्या कह सकते हो, इसको लाइनिंग कह सकते हो, आउटर मोस्ट कवरिंग कह सकते हो। ये पेरिसाइकल है, ठीक है। अब ये जाइलम मेटाजाइलम ये तो मैं बाद में बताऊंगी। ये हो गए आपके यूनिसेल्यूलर हेयर्स, ठीक है। ये देखो, ये एक सिंगल सेल, ऐसे ही मैंने आपको बना के बताई थी, याद है मैंने इल्ली बना के बताई थी। देखो ये देखो, एक सिंगल सेल, एक सिंगल सेल, एक सिंगल सेल का ही इलोंगेशन है ये यूनिसेल्यूलर हेयर्स। ये देखो, ये एक सिंगल सेल से ही इलोंगेशन हो रहा है ये यूनिसेल्यूलर हेयर्स का, ठीक है। They are the unicellular elongations. Root hairs क्या होते हैं, यूनिसेल्यूलर इलोंगेशंस होते हैं। रूट हेयर्स क्या होते हैं, यूनिसेल्यूलर इलोंगेशंस होते हैं, जैसे आपको ये दिख रहे हैं। क्लियर इतनी बात बेटा? ये अपन ने पढ़ा हुआ है पहले, है ना, ये अपन ने पढ़ा हुआ है पहले। तो आउटर मोस्ट लेयर क्या होती है, <clears throat> आउटर मोस्ट लेयर क्या होती है, एपीब्लेमा, ठीक है। और many of the cells of epiblema protrude in the form of unicellular root hairs. Epiblema की काफी सारी ऐसी जो सेल्स होती हैं, ठीक है, वो रूट हेयर्स की तरह इलोंगेट हो जाती हैं, काफी सारे रूट हेयर्स को बनाती हैं। और जो कॉर्टेक्स होती है उसमें होते हैं क्या, उसमें होती है बहुत सारी layers of thin walled parenchymatous cell, ठीक है, पैरेन्काइमेटस सेल या पैरेन्काइमा सेल। ये देखो, ये जो कॉर्टेक्स है इसमें क्या है, बहुत सारी थिन वॉल्ड पैरेन्काइमा सेल्स हैं, ये पूरी कॉर्टेक्स है, इसमें क्या है, बहुत सारी थिन वॉल्ड पैरेन्काइमा सेल्स हैं। हमने पढ़ा था ना पैरेन्काइमा के बारे में, पैरेन्काइमा कैसी होती है, थिन वॉल्ड, है ना, वॉल कैसी थी उसकी, थिन वॉल्ड थी, किसकी बनी हुई थी, सेल्यूलोज की बनी हुई थी। तो यहां पर क्या है, बहुत सारी थिन वॉल्ड पैरेन्काइमेटा सेल है। और इन सेल्स में पाए जा रहे हैं क्या, इंटरसेल्यूलर स्पेसेस। देखो इन सेल्स में पाए जा रहे हैं क्या, इंटरसेल्यूलर स्पेसेस। मैम ये बात तो कुछ जमी नहीं, हाँ रेड भी और पिंक भी। इन सेल्स में पाए जा रहे हैं बेटा इंटरसेल्यूलर स्पेसेस, ठीक। ये देखो इंटरसेल्यूलर का मतलब आपको पता है, इंटर और इंट्रा का मतलब मैंने, मुझे याद नहीं इलेवेंथ में बताया था या ट्वेल्थ में बताया था, कहीं तो मैंने बैठ के बढ़िया तरीके से पढ़ाया था इंटर या इंट्रा, पर अभी मुझे याद नहीं है मैंने इलेवेंथ में बताया था या ट्वेल्थ में, ठीक है। इंटर और इंट्रा का मतलब मैं एक बार फिर से बता देती हूँ, अगर बताया था या नहीं भी बताया था, ठीक है। देखो कई सारी सेल्स जब होती है ना एक साथ, ठीक है, मैंने अगर कहा आपसे कि इस तरह से बहुत सारी सेल्स प्रेजेंट है, और ये देखो सेकेंड लेयर भी है फिर इनकी, और फिर मैं कहूं कि थर्ड लेयर भी है इनकी, है ना। इस तरह से जब काफी सारी सेल्स प्रेजेंट है तो इन सेल्स के बीच में इन सेल्स के बीच में ये जो स्पेसेस आपको दिख रहे हैं ना, ये ये सब क्या है? They are the intercellular spaces. ये सारे स्पेसेस क्या है बेटा? इंटरसेल्यूलर स्पेसेस हैं ये ये ठीक है, दो सेल के बीच के स्पेसेस। ये सारे स्पेसेस क्या कहलाते हैं? इंटरसेल्यूलर स्पेसेस कहलाते हैं ये सारे स्पेसेस। इन्होंने क्या कहा कि ये जो थिन वॉल्ड पैरेन्काइमा सेल्स हैं इन सब के बीच में पाए जा रहे हैं इंटरसेल्यूलर स्पेसेस, मतलब दो सेल के बीच में स्पेसेस पाए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि दोनों सेल एक दूसरे से कैसी होंगे, बिल्कुल इस तरीके से अरेंज्ड है कि कोई स्पेस उनमें पाया ही ना जाए, बिल्कुल बीच में कहीं पर भी कोई स्पेस ही नहीं, जैसा कि एपिडर्मिस में होता है। हाँ देखो एपिडर्मिस की लेयर ऐसी पाई जा रही है कि उसमें बीच में कहीं पे कोई भी सेल के बीच में कोई स्पेस नहीं है। ये देखो इसमें बीच में कोई इंटरसेल्यूलर स्पेस नहीं होता। लेकिन यहाँ पर कॉर्टेक्स की बात जब आप कर रहे हो तो कॉर्टेक्स जिस तरह से थिन वॉल्ड पैरेन्काइमा सेल्स की बनी हुई है, इसमें पाए जाते हैं इंटरसेल्यूलर स्पेसेस, ठीक है, इसमें इंटरसेल्यूलर स्पेसेस पाए जाते हैं ये, ठीक है। अब मैं आपको बता रही थी इंटर और इंट्रा। इंटर का मतलब हमेशा क्या होता है? दो चीजों के बीच का, ठीक है, दो चीजों के बीच का। अब इस बात को आप कैसे याद रख सकते हो? जैसे आपने सुना हुआ है कि इंटर स्टेट कंपटीशन था, इंटर स्टेट लेवल पे था, इंटर स्कूल लेवल पे हमारा जो था वो टूर्नामेंट था, ठीक है। तो ये जो इंटर का मतलब होता है क्या होता है? इंटर स्कूल मतलब दो स्कूल्स के बीच में, है ना, एक पूरा स्कूल दूसरे पूरे स्कूल के बीच में क्या हो रहा है? टूर्नामेंट हो रहा है। एक पूरा का पूरा स्टेट और दूसरा पूरा का पूरा स्टेट के बीच में क्या हो रहा है? कंपटीशन हो रहा है। इस तरीके से जो इंटर का मतलब क्या होता है? दो चीजों के बीच में, है ना। और इंट्रा का मतलब क्या होता है? उसी के अंदर, ठीक है। इंट्रा का मतलब क्या होगा? उसी के अंदर। तो इंटरसेल्यूलर मतलब दो सेल के बीच में और इंट्रासेल्यूलर मतलब सेल के अंदर, ठीक है। <coughs> सॉरी, देखो इंटरसेल्यूलर का मतलब होता है दो सेल के बीच में, ठीक, ये सेल और ये सेल, इनके बीच का, ये कहलाएगा क्या? इंटर। और अगर मैं बात करूं इस सेल के अंदर तो ये कहलाएगा क्या? इंट्रा। क्या कहलाएगा ये? इंट्रा। दो सेल के बीच में इंटर और सेल के अंदर इंट्रा, ठीक है, सेल के अंदर इंट्रा। तो ये कह रहे हैं भाई, ये मैंने आपको टर्म्स बताए, ठीक है, ये मैंने आपको टर्म्स एक्सप्लेन किए क्योंकि ये टर्म्स जो है वो जनरल टर्म्स हैं, ये हर जगह यूज होते हैं, है ना। और इन जनरल टर्म्स को अगर आपको ट्रिक याद है कि क्या कहना है तो फिर आप कभी भी उसका मतलब जो है वो बहुत आसानी से समझ लेते हो, उसमें कंफ्यूजन नहीं होता। ओके चलो, तो देखो ये जो पैरेन्काइमा सेल्स पाई जा रही हैं, थिन वॉल्ड पैरेन्काइमा सेल्स जिस रीजन में पाई जा रही है उस रीजन को क्या कह रहे हैं हम? कॉर्टेक्स, ठीक है। और उसमें पाए जा रहे हैं बीच बीच में क्या, सेल्स के बीच में spaces, intercellular spaces are there. <clears throat> ओके, जो इनर मोस्ट लेयर है कॉर्टेक्स की वो क्या कहलाती है? एंडोडर्मिस। देखो जो कॉर्टेक्स की इनर मोस्ट, ठीक है, कॉर्टेक्स रीजन कहां तक है, ये देखो ये एपिडर्मिस है और ये पूरी की पूरी कॉर्टेक्स है यहां से लेके यहां तक, तो इसकी जो इनर मोस्ट लेयर है, ठीक है, जहां पे आके कॉर्टेक्स की रीजन जो है वो खत्म हो रही है, ये यहां से लेके यहां तक कॉर्टेक्स का रीजन चल रहा है। देखो ये जो मैंने एरो बनाया ना, यहां से यहां तक रीजन किसका चल रहा है? कॉर्टेक्स का चल रहा है, ठीक। तो ये तो एपिडर्मिस हो गई, एपिब्लेमा हो गई, और अंदर वाली क्या हो जाएगी? एंडोडर्मिस। मतलब दो डर्मल लेयर के बीच का पूरा का पूरा रीजन कॉर्टेक्स, ठीक है, दो डर्मल लेयर के बीच का पूरा का पूरा रीजन कॉर्टेक्स, ठीक। अब ये देखो ये वाली डर्मल लेयर कौन सी हो गई इसकी? एपिब्लेमा, तो अंदर वाली को नाम दे दोगे आप एंडोडर्मिस। एंडो का मतलब ही होता है अंदर, है ना, और एपी का मतलब ही होता है सरफेस पे। एपिब्लेमा इसकी कौन सी वाली कवरिंग है? सरफेस वाली, बाहर वाली, और एंडोडर्मिस इसकी कौन सी वाली डर्मल लेयर है? अंदर वाली, ठीक है। तो एपिब्लेमा और एंडोडर्मिस दोनों के बीच का पूरा रीजन क्या हो जाएगा? कॉर्टेक्स कहलाएगा। दोनों के बीच का पूरा रीजन क्या कहलाएगा? कॉर्टेक्स कहलाएगा। बताओ कोई दिक्कत है इसमें? एपिब्लेमा और एंडोडर्मिस बीच का पूरा रीजन कॉर्टेक्स। जल्दी बताओ। ये जितना अपन ने देख लिया, कुछ चार से पांच पॉइंट यहाँ देखे, इस तरह पूरा क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत है किसी को? आगे बढ़े। चलो स्क्रीनशॉट ले लिया ना सबने, आगे बढ़ रही हूं मैं। सी इतना इरेज कर देती हूं। चलो नेक्स्ट देखते हैं, आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। सी Dicotyledonous root के बारे में हम पढ़ रहे हैं बेटा। It comprises a single layer of barrel shaped, ठीक है, इसमें क्या होती है, एक सिंगल लेयर होती है बैरल शेप्ड सेल्स की विदाउट एनी इंटरसेल्यूलर स्पेसेस, ठीक है। इसमें क्या होती है, एक सिंगल लेयर होती है बैरल शेप्ड सेल्स की जिसके बीच में कोई इंटरसेल्यूलर स्पेसेस नहीं होते। भूल तो नहीं गए किसके बारे में पढ़ रहे हैं, भूल तो नहीं गए, ये इसके बारे में पढ़ रहे हैं, एंडोडर्मिस के बारे में। ये देखो ये बैरल शेप्ड सेल्स की एक क्या होती है, इसकी बिल्कुल सिंगल लेयर बनी हुई है जिसके बीच में कोई इंटरसेल्यूलर स्पेसेस नहीं है, ठीक है। एक ऐसी लेयर बनी हुई है जो कि बैरल शेप्ड सेल्स की है और जिसके अंदर कोई भी बीचों बीच, जिन सेल्स के बीच में कोई भी इंटरसेल्यूलर स्पेसेस नहीं है, ठीक। ये कहानी हुई। देन नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, the tangential as well as radial walls of the endodermal cells, ठीक है। एंडोडर्मल सेल्स की अगर हम बात करें तो जो इसकी टेंजेंशियल वॉल्स और रेडियल वॉल्स, ठीक है, दो तरह की बात ये कर रहे हैं, टेंजेंशियल वॉल्स की और रेडियल वॉल्स की। सेल की टेंजेंशियल वॉल और रेडियल वॉल, दोनों वॉल के बारे में क्या बता रहे हैं, have a deposition of water impermeable waxy material suberin. ये देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, देखो वाटर इंपरमिएबल मतलब इंपरमिएबल टू वाटर, पानी नहीं आने देंगे अंदर, है ना। वैक्सी मटेरियल, एक वैक्सी सा मटेरियल, स्यूबेरिन, ठीक है, इस तरह से प्रेजेंट होती है और बनाती है जिस जिस लेयर को, जिस तरह की लेयरिंग को बनाती है वो कहलाती है क्या, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। ये जिस तरह की लेयर्स को बनाती है ये क्या कहलाती है, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स को बनाती है। ओके, वाटर इंपरमिएबल लेयर का होता है इसके ऊपर क्या, डिपोजिशन। वैक्सी मटेरियल स्यूबेरिन की बनी होती है, बनाती है क्या, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स को, ठीक है, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स को बनाती है। किसकी कहानी पढ़ रहे हो बेटा, एंडोडर्मिस की पढ़ रहे हो। देखो एंडोडर्मिस की कहानी पढ़ रहे हो, एंडोडर्मिस के बारे में क्या क्या पढ़ा, ये एंडोडर्मिस के बारे में पढ़ रहे हो जिसको मैंने स्टार मार्क किया, इसके बारे में क्या क्या पढ़ा। देखो यहां देखा कि जो इनर मोस्ट लेयर है कॉर्टेक्स की वो एंडोडर्मिस है, मतलब ये कॉर्टेक्स पूरा और इसकी इनर मोस्ट लेयर एंडोडर्मिस। अब ये एंडोडर्मिस जो थी वो क्या थी, एक सिंगल लेयर थी बैरल शेप्ड सेल्स की, एक सिंगल लेयर थी बैरल शेप्ड सेल्स की, जिसकी अगर आप रेडियल वॉल की बात करो तो भी और टेंजेंशियल वॉल की बात करो तो भी दोनों में ही क्या है, डिपोजिशन था एक वाटर इंपरमिएबल वैक्सी सब्सटेंस का, ठीक है। वैक्सी सब्सटेंस है तो वैक्सी सब्सटेंसेस, ऑयली सब्सटेंसेस, ठीक है, ये सारे तो वैसे भी वाटर इंपरमिएबल होते ही है ना, इतना तो हमें पता ही है। तो ये वाटर इंपरमिएबल एक वैक्सी सब्सटेंस जो कि कौन सा है, स्यूबेरिन, ठीक है, स्यूबेरिन की बनी है और जो कि किस तरह से बनी है, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स के फॉर्म में बनी हुई है। जो इसका नाम दिया गया है वो क्या दिया गया है, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, next to endodermis, next to endodermis lies a few layers of thick walled parenchymatous cells referred to as pericycle, ठीक है। <clears throat> पेरिसाइकल किससे बनी है वो देख लेते हैं। थिक वॉल्ड पैरेन्काइमेटस सेल्स, ठीक। एंडोडर्मिस के बाद, एंडोडर्मिस से अंदर की तरफ बढ़ रहे हैं अपन, ठीक है, बाहर की तरफ नहीं बढ़ रहे, अंदर की तरफ बढ़ रहे हैं अपन, बाहर से अंदर की तरफ बढ़ रहे हैं ना। एपिब्लेमा से स्टार्ट किया था, ये देखो हेयर से स्टार्ट किया था बल्कि, राइट, यूनिसेल्युलर हेयर से स्टार्ट किया, एपिब्लेमा देखा, कॉर्टेक्स देखा, एंडोडर्मिस हो चुकी। अब हम आपको बता रहे हैं क्या, एंडोडर्मिस के बाद ये जो आपको ब्राउन कलर की लेयर नजर आ रही है, इसको मैं कलर नहीं कर रही, ठीक है, ये नजर आ रही है आपको क्या, पेरिसाइकल। ये जो बनी हुई है ब्राउन कलर की पूरी लेयर, ये जो पेरिसाइकल है ये है क्या, it is the it is the layer which is just next to endodermis towards the inside, ठीक है। और इसमें है क्या, कुछ लेयर्स होती हैं काफी थिक वॉल्ड पैरेन्काइमेटस सेल्स की, ठीक है। जो थिक वॉल्ड पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं वो यहाँ पर पाई जाएंगी और ये बनाएंगी कुछ लेयर्स इस तरह से पाई जाएंगी। देखो एक या दो ही दिखाई है यहाँ पर भी, ये भी यही कह रहे हैं कि कुछ लेयर्स पाई जाती हैं और बनाती हैं क्या, पेरिसाइकल को, ठीक।
नेक्स्ट देखते हैं, पेरिसाइकिल बन गया, इनिशिएशन ऑफ लेटरल रूट। अच्छा ये जो आप पढ़ रहे हो ना, एक चीज देखो ध्यान से, ये जो आप सारे टर्म्स पढ़ रहे हो ना कि यूनिसेल्युलर हेयर क्या है, एपिब्लेमा क्या है, कॉर्टेक्स क्या है, एंडोडर्मिस क्या है, पेरिसाइकिल क्या है, ये सारे टर्म्स आपको यही बताए जा रहे हैं। इसके बाद जब आपको बताएंगे क्या monocotyledonous root, तो बस बता देंगे कि इसकी एंडोडर्मिस कैसी है, पेरिसाइकिल कैसी है, है भी या नहीं है, बस इतना बता के छोड़ देंगे। फिर ये नहीं बताएंगे कि एंडोडर्मिस क्या है, पेरिसाइकिल क्या है। तो monocotyledonous root आपका और भी छोटा सा निकलेगा, उसका कंटेंट आपका और इतना सा कंटेंट है और वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बारे में और कम पढ़ना है। तो मतलब मैं आपके पास यहाँ पर पढ़ने के लिए चीजें बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत लिमिटेड अमाउंट ऑफ थिंग्स है या फैक्ट्स है या नॉलेज है जो आपको पढ़ना है यहाँ पर। इस चैप्टर का काम मैंने पहले दिन से कह रही हूँ आपसे कैसा है, सिंपल, सॉर्टेड और सटीक, ठीक है। चलो, initiation of see initiation of lateral roots and vascular cambium during the secondary growth takes place in these cells. जो lateral roots हैं, ठीक, जो lateral roots हैं वो इनिशिएट होती हैं, वास्कुलर कैम्बियम भी बनता है किस वक्त, during the secondary growth takes place in these cells, ठीक है। इन सेल्स में जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है, ये जो पैरेन्काइमेटस सेल्स है ना, इसकी पेरिसाइकिल की बात हो रही है, तो ये जो पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, जो पेरिसाइकिल की सेल्स हैं, इन्हीं से क्या होता है, लेटरल रूट्स का फॉर्मेशन के वक्त यही इनिशिएशन करती हैं। वास्कुलर कैम्बियम जो होता है इनके अंदर, कैम्बियम का फंक्शन आपको पता ही है, कैम्बियम क्या करता है, कैम्बियम है मतलब ग्रोथ के ऑप्शन से, मतलब सेकेंडरी जाइलम फ्लोएम बनेगा, सेकेंडरी ग्रोथ होगी। तो कैम्बियम जो है वो किस वक्त हेल्प करता है भाई, सेकेंडरी ग्रोथ के वक्त हेल्प करता है, क्योंकि उसके होने से ही तो सेकेंडरी ग्रोथ के चांसेस हैं, वरना तो है ही नहीं, कैम्बियम नहीं होगी तो होंगे ही नहीं चांसेस, ठीक है। तो ये रही कहानी आपकी भाई, ठीक है। अब यहां तक पेरिसाइकिल तक आपने पढ़ लिया, उसके अलावा इसके अंदर आपको जो दिख रहा है वो तो सिर्फ इसके क्या है, वास्कुलर बंडल्स हैं, राइट। जाइलम फ्लोएम दिख रहे हैं, प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम, और बीच में दिख रही है क्या, पिथ। ये जो बीच का रीजन है वो हमेशा क्या होता है, पिथ। अब ये प्रोटो और मेटाजाइलम क्या है, प्रोटो वाला मतलब सबसे पहले वाला जाइलम, और वो बढ़ता जा रहा है अंदर की तरफ, ये दिख रहे हैं आपको क्या, अंदर की तरफ मेटाजाइलम। ये जो सबसे अंदर की तरफ आपको देखने को मिलेगा मेटाजाइलम, सबसे बाहर की तरफ जो पेरिसाइकिल की तरफ देखने को मिलेगा आपको प्रोटो पहले वाला, और बीच फिर अंदर आता जाएगा वो होगा मेटाजाइलम, ठीक है। पेरिसाइकिल की तरफ प्रोटो वाला, फिर धीरे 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 अंदर और बढ़ते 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 मेटाजाइलम, ठीक है, प्रो वाला और मेटा वाला। इस तरीके से जाइलम और फ्लोएम आपको दिख रहे हैं। ये है पूरा का पूरा जो अभी आपने पॉइंट्स पढ़े Dicotyledonous root के, ठीक।
काफी ज्यादा ही दिक्कत दे रहा है आज तो भाई, ये गला पढ़ाने नहीं दे रहा है मुझे। See the pith is small और इनकॉन्स्पिशियस। जो पिथ होती है, जो मैंने आपको बताया कि सेंट्रल स्ट्रक्चर हमेशा पिथ ही होता है, मोनोकॉट का ले लो, डाइकॉट का ले लो, रूट का ले लो, स्टेम का ले लो, लीफ का ले लो, किसी का भी ले लो, ठीक है। बीच का रीजन क्या है, पिथ, ठीक है। ये कैसी होती है, काफी स्मॉल और इनकॉन्स्पिशियस सी होती है भाई। Parenchymatous cells which lie between xylem and phloem are called as conjunctive tissue. ये देखो कहाँ गए, कहाँ गए कंजक्टिव टिश्यू, ये रहे, ठीक है। जो जाइलम और फ्लोएम के बीच में पैरेन्काइमेटस सेल्स पाई जाएंगी वो कहलाती हैं क्या, conjunctive tissue. The parenchymatous cells which lie between xylem and phloem are called as conjunctive tissue. Xylem phloem के बीच में जो पैरेन्काइमेटस सेल्स पाई जाएंगी वो कहलाएंगी कंजक्टिव टिश्यू, ठीक है। There are usually two to four xylem and phloem patches. Usually दो या दो से चार जाइलम फ्लोएम के पैचेस होते हैं। Later a cambium ring develops between the xylem and phloem, और धीरे धीरे करके इनके बीच में क्या होती है, कैम्बियम रिंग डेवलप होती है जाइलम फ्लोएम के बीच में, ठीक है। There are usually two to four xylem and phloem patches, ठीक है, दो से चार जाइलम फ्लोएम के पैचेस पाए जाते हैं। आगे जाके धीरे धीरे इन जाइलम फ्लोएम के बीच में डेवलप होती है क्या, कैम्बियम डेवलप होती है, ठीक है, इनके बीच में कैम्बियम डेवलप होती है। All the tissues, all the tissues on the inner side of the endodermis, सारे ही टिश्यूज जो होंगे वो एंडोडर्मिस के अंदर की तरफ, ठीक है, ये देखो यहाँ एंडोडर्मिस है ना, इससे अंदर की तरफ, all the tissues on the inner side of the endodermis such as pericycle, vascular bundle, pith constitute the stele, ठीक है। इन सबको मिला के बोल, बोलते हैं क्या, ये देखो ये वाले जितने भी टिश्यूज है ना, ये ये इन सबको क्या बोलते हैं, स्टील। अब ये इस तरीके से समझ में थोड़ा कम आएगा, इसको ना ऐसे बनाते हैं, देखो इसको ऐसे बनाते हैं, ये सब मिलके बनाते हैं स्टील। मतलब अगर मैंने आपसे कहा, मैं सबसे पहले तो आपको रीजन बता दूं कि ये वाला रीजन मैंने कहा कि ये एंडोडर्मिस है, ठीक है, ये एंडोडर्मिस है। अब एंडोडर्मिस के बाद वाला रीजन जितना भी बचा ना, ये पूरा का पूरा रीजन, ठीक, यहां से यहां तक, ये पूरा मिलके बनाएगा क्या, स्टील। चलो यहां तक एक बार देख लो, अगर इसमें कोई दिक्कत है फिर आगे बढ़ते हैं। चलो यहां तक हो गया ना ये पूरा रीजन। एंडोडर्मिस के बाद वाला रीजन जो भी है उसमें क्या क्या आ रहा है, pericycle, pith, vascular bundle, xylem, phloem, ठीक है, कैम्बियम, ये सब कुछ आएगा। ये पूरा का पूरा रीजन जो है एंडोडर्मिस के बाद वाला वो स्टेल कहलाएगा। इसे मैं इरेज कर रही हूँ, आगे बढ़ते हैं अपन, ठीक है। चलो monocotyledonous root देखो। monocotyledonous root के बारे में आपको बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है, बस इतना ही पढ़ना है और फिर डायग्राम्स देखेंगे एंड, ठीक। monocotyledonous root के बारे में आपको इतना ही देखना है that the anatomy of the monocot root is similar to the dicot root in many aspects, ठीक है। मोनोकॉट रूट की एनाटॉमी जो है वो डाइकॉट रूट से ऑलमोस्ट सेम है, जो आप अभी पढ़ कर आए डाइकॉट रूट, ठीक। ये जो डायग्राम है ये वही है, ठीक है, ये डायग्राम वही है जो मैंने बिगनिंग में आपको बताया था। ठीक है, it has epidermis, cortex, endodermis, pericycle, vascular bundle and pith. इसमें भी यही सब कुछ है, वहां पर भी यही था। ठीक है, एपिब्लेमा, ठीक है, एपिडर्मिस, और फिर क्या थी, कॉर्टेक्स, फिर क्या थी, एंडोडर्मिस, पेरिसाइकल, पिथ, सब कुछ था। यहाँ पर भी यही है, बस कंपेयर करें अगर as compare to dicot root, dicot root से अगर कंपेयर करें जिसके पास क्या थे, जाइलम बंडल्स कम थे, there are usually more than six, मतलब polyarch xylem bundles in the monocot root. Monocot root की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जाइलम बंडल्स जो है वो ज्यादा है। वहां पे क्या थे, three to four xylem patches present, ऐसे ही लिखा था, right, three to four xylem patches present लिखा था। यहाँ पर क्या होते हैं, मोर देन सिक्स, इसीलिए लिख रहे हैं क्या, पॉलीआर्क। क्या लिख रहे हैं, more than six xylem bundles present होंगे, मतलब पॉलीआर्क। तो अब आप कभी भी अगर मोनोकॉट डाइकॉट आपको रूट बतानी है तो देखकर ही कैसे बताओगे, जिसके पास इतने सारे, देखो three four five six seven eight, more than six अगर जाइलम बंडल है तो वो क्या है, वो है आपकी मोनोकॉट रूट, है ना। वो किसका ट्रांसवर्स सेक्शन है, मोनोकॉट रूट का। ये क्या है, वो टीएस ऑफ monocot root. अच्छा रूट है ये कैसे पता चलेगा, ये यूनिसेल्युलर रूट हेयर पाए जाएंगे ना। अगर रूट भी ना लिखा हो उन्होंने, उन्होंने सिर्फ यूनिसेल्युलर हेयर लिख दिया हो तो भी समझ जाओगे, क्योंकि यूनिसेल्युलर हमेशा रूट में ही होते हैं, है ना। तो सबसे पहले तो इनके ये रूट हेयर से समझ जाओगे कि रूट है। अब रूट में भी मोनोकॉट है या डाइकॉट है कैसे बताओगे, अगर जाइलम बंडल मोर देन सिक्स है तो इट इज मोनोकॉट, और अगर लेस देन सिक्स है तो इट इज डाइकॉट। ठीक है, ये आइडेंटिफिकेशन समझ आ गया दोनों के बीच का। बाकी सब कुछ दोनों में सेम ही है, बाकी सब कुछ कहानी दोनों की बिल्कुल अलग नहीं है। ठीक है, तो pith is large and well developed, इनकी पिथ जो होगी वो काफी लार्ज होगी और वेल डेवलप्ड होगी। देखो ये जो पिथ रीजन है ये काफी लार्ज और वेल डेवलप्ड रीजन है। ठीक है, क्योंकि जाइलम बंडल ज्यादा है तो प्रॉपरली बढ़िया अरेंज्ड है, तो बीच का पोर्शन जो है जो कि पिथ है वो लार्ज है और वेल डेवलप्ड है। ठीक है, monocotyledonous roots do not undergo any secondary growth. Monocotyledonous root के अंदर कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं है क्योंकि इनके अंदर कैम्बियम नहीं है। ठीक है, monocotyledonous root में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं है क्योंकि इसके पास कैम्बियम नहीं है। तीसरा आइडेंटिफिकेशन फीचर मिल गया मैम। पहला मिला था कि हेयर देख लेंगे कि अगर यूनिसेल्युलर हेयर लिखा है तो मतलब रूट है, है ना। और दूसरा देखना था हमें कि जाइलम अगर जाइलम बंडल्स अगर छह से ज्यादा है तो फिर वो मोनोकॉट है और छह से कम है तो डाइकॉट है। ठीक है, तीसरा पता चला कि अगर कैम्बियम नहीं है तो मोनोकॉट है और अगर कैम्बियम है तो डाइकॉट है। ये तीन आइडेंटिफिकेशन फीचर मिले आपको जिससे आप बता सकते हो कि मोनोकॉट और डाइकॉट रूट किस तरह से एक दूसरे से अलग है। ठीक है, लिख ले क्या इन्हें, हम लिख लेते हैं। क्या है ये जो तीनों हमने पूरी स्टडी करने के बाद निकाला कंक्लूजन, ये क्या है, identification features आइडेंटिफिकेशन फीचर्स, या आइडेंटिफिकेशन ही काफी, आइडेंटिफाइंग फीचर्स या आइडेंटिफिकेशन किसके बीच में, आइडेंटिफिकेशन किसके बीच में, मोनोकॉट एंड डाइकॉट, है ना, मोनोकॉट एंड एफ लग रहा है भाई वो, monocot and dicot root, right. Identification किसके बीच का देख रहे हैं हम, मोनोकॉट और डाइकॉट रूट के बीच का। अब मोनोकॉट डाइकॉट रूट के बीच के आइडेंटिफिकेशन फीचर में हमने क्या क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने देखा कि आइडेंटिफिकेशन कैसे होगा। सबसे पहले तो हम देखेंगे, भाई वो अपने आप ही मिक्सअप कर रहा है, हाँ, सबसे पहले हमने देखा कि आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे हम, हेयर्स से, ठीक है, यूनिसेल्यूलर हेयर, ये बताएंगे कि ये क्या है, रूट है, है ना, ये क्या बताएंगे कि रूट है। सबसे पहले तो रूट पता करोगे, रूट पता चल जाएगा तो मोनोकॉट है या डाइकॉट है ये पता करोगे। तो फिर अगर उसके अंदर आपको देखने को मिले क्या, जाइलम मोर देन सिक्स, तो ये क्या हो जाएगी, मोनोकॉट, ठीक है। और लेस देन सिक्स अगर होंगे तो क्या हो जाएगी, डाइकॉट रूट, ठीक है। थर्ड क्या पता चला, कैम्बियम, कैम्बियम प्रेजेंट है तो मतलब क्या है, डाइकॉट, एब्सेंट है तो मतलब क्या है, मोनोकॉट, ठीक है। ये आइडेंटिफिकेशन हमने देखा between the monocot and dicot root. Unicellular hair है तो मतलब रूट है, सबसे पहले तो रूट आइडेंटिफाई किया अपन ने, ठीक है। अगर रूट है तो उसमें से मोनोकॉट है या डाइकॉट है, फिर ये आइडेंटिफाई किया, ठीक है। चलो चलो भाई, यहां तक बन गया सबका, यहां तक बन गया सबका। स्क्रीनशॉट ले लो या फिर बना लो, जो भी करना चाहते हो। बस आज का लेक्चर कंप्लीट हुआ है। मोनोकॉट डाइकॉट रूट के बारे में आपको यही पढ़ना था, ठीक है। इसे मैं क्लियर कर देती हूँ। एक बार कंपैरेटिव डायग्राम बस और देख लेते हैं, बस एक बार कंपैरेटिव डायग्राम और देख लेते हैं दोनों के बीच का। जो आपका ncert का डायग्राम है तो we can't We can not skip it, right. सबसे पहले आपको दिख रहा है क्या मैम? सबसे पहले दिख रहा है रूट हेयर्स। ये देखो रूट हेयर इसमें भी दिख रहे हैं, रूट हेयर इसमें भी दिख रहे हैं। और डायग्राम को देख के हम बता सकते हैं मैम कि ये यूनिसेल्यूलर है। देखो एक सेल से इलोंगेट होके बन रहा है, है ना। तो रूट हेयर्स है सबसे पहला फीचर इनका। देन दोनों में दिख रही है हमें एपिडर्मिस, ठीक है। फिर हमें दोनों में दिख रही है मैम कॉर्टेक्स सेम। फिर दोनों में दिख रही है एंडोडर्मिस सेम, ये देखो एंडोडर्मिस, ये देखो एंडोडर्मिस। फिर दिख रही है क्या दोनों में पेरिसाइकल, पेरिसाइकल भी सेम। फिर दिख रहा है दोनों में क्या प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम, इसमें भी दिख रहा है मैम प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम और फ्लोएम, है ना, ये फ्लोएम, ये सब सेम है। फिर दिख रही है क्या इन दोनों में मैम पिथ। तो मैम लेबलिंग अगर देखी जाए तो कुछ भी डिफरेंस नहीं है, दोनों की लेबलिंग्स में सेम है, लेकिन स्ट्रक्चर में अगर आप देखोगे तो डिफरेंस कहाँ निकल कर आएगा, पिथ में। स्ट्रक्चर को अगर आप देखोगे तो डिफरेंस कहाँ निकल कर आएगा, पिथ में, ठीक है। इनकी पिथ जो है वो उतनी डेवलप्ड नहीं है, इनकी पिथ जो है वो कैसी है, वेल डेवलप्ड और लार्ज। यहाँ पर ये जो रेड रेड आपको जाइलम दिख रहे हैं वो कितने दिख रहे हैं, मोर देन सिक्स, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, कितने दिख रहे हैं, मोर देन सिक्स। तो इसलिए ये हो गया मैम, ये हो गया मोनोकॉट, और इसमें दिख रहे हैं लेस देन सिक्स, फोर ही है, तो ये हो गया डाइकॉट, ठीक है। बस बिल्कुल इजी सा, सिंपल सा, बढ़िया सा ये इनका आइडेंटिफिकेशन था, ठीक है। इस तरह से आपका आज कंप्लीट हुआ है मोनोकॉट एंड डाइकॉट रूट की एनाटॉमी, राइट। और क्या बोलोगे इसको, ऐसे बोल सकते हैं एनाटॉमी ऑफ मोनोकॉटिलिडनस और डाइकॉटिलिडनस रूट, ठीक है। बस इतना ही पढ़ना था आपको, और बस इसी तरह से अब आपको दो लेक्चर्स और लेने हैं इस क्लास के, इस चैप्टर के दो लेक्चर्स और, जिनमें आप आगे पढ़ोगे anatomy of monocotyledonous and dicotyledonous stem, फिर आप पढ़ोगे anatomy of monocotyledonous and dicotyledonous leaf. बस इन दो लेक्चर्स के बाद ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम करेंगे इसके ncert सॉल्यूशंस और फिर तो कहानी ही डन, है ना। तो बस अगर इससे पहले वाला कुछ भी मिस कर दिया है या इससे पहले का कोई भी चैप्टर मिस कर दिया है तो भाई फटाफट से जाओ अपने फेवरेट चैनल Magnet Brains के प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पर, जहां आपको दो प्लेलिस्ट मिलेंगी, लाइव लेक्चर्स और रिकॉर्डेड लेक्चर्स की। फटाफट से जाओ और लेक्चर्स को अवेल करो। हम सिक्स्थ चैप्टर कर रहे हैं, इससे पहले हम फाइव चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं आपकी बुक के, right. Beginning to first to five chapters complete हो चुका है। ये सिक्स चैप्टर है जो कि बहुत जल्द अगले दो लेक्चर तीन लेक्चर में खत्म होने वाला है। तो भाई बैकलॉग्स बिल्कुल भी बचा के मत रखना, पिछला जो भी बच गया है फटाफट से खत्म कर लेना। और ये जो पूरा पूरा कंटेंट मैं आपको बता रही हूँ, ये सारे ही लेक्चर्स आपको यूट्यूब चैनल पर तो मिल ही रहे हैं, आप इन्हें पढ़ सकते हो ऐप से भी, जो आप इजीली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप यूज कर सकते हो हमारी वेबसाइट भी, which is W W W dot magnet brains dot com. और ये सारा ही फुल कोर्स कंटेंट आपके लिए, सारा का सारा फुल कोर्स कंटेंट आपके लिए अवेलेबल है एब्सोल्युटली फॉर फ्री, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ेंगे क्या, anatomy of monocot and dicot stem. Till then bye bye, take care everyone.